फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Agriculture point में। और दोस्तों मैं लेकर आया हूँ BSc Agriculture 6th semester का जो अभी पेपर हुआ है, beneficial insect and pest of horticulture crops and their management का, तो उसकी Answer Key लेकर आया हूँ। ये हमारे पास सीरीज जो है ए दी है, तो आपके पास यदि ए है तो इसी अकॉर्डिंग में मिलाना, वरना चेंज करके आप मिला लेंगे। तो चलता हूँ क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। विश्व में सर्वाधिक रेशम उत्पन्न करने वाला देश तो कौन सा है? चीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, ये दोस्तों को मैंने नोट्स में क्वेश्चन डाला था, इरी रेशम कीट को पाला जाता है तो किसके द्वारा? तो अरंड की पत्तियों पर, तो ऑप्शन डी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, शहतूत के रेशम कीट का जीवन चक्र होता है, तो ऑप्शन बी इसका राइट होगा, पचास से साठ दिन का। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है चौथ चार नंबर, शहतूत के रेशम कीट का कुल है तो कौन सा है? बाम्बूसिडी है, तो ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, मूंगा रेशम कीट है तो मूंगा रेशम जो जंगली कीट है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है छः नंबर, रेशम कीट के कुकून के अंदर प्यूपी के मारने को कहते हैं तो क्या कहते हैं? तो ऑप्शन डी राइट होगा, स्ट्रिप फिलिंग। नेक्स्ट आता है, बॉम्बिकस मोरी एक है तो कौन है? एकाहारी है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारतीय रेशम कीट पालन सामान्यतः तो अनेक पीढ़ी में किया जाता है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन आता है नौ नंबर, लार्वा की अवस्था जिसमें रेशम उत्पन्न करने करना प्रारंभ करते हैं तो चौथी अवस्था से करते हैं, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रेशम कीट के पेब्राइन बीमारी रोग का कारक है तो कौन सा है? नोसेमा बॉम्बिस बॉम्बिसाई है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट आता है ग्यारह नंबर क्वेश्चन, रेशम कीट में कौन सी बीमारी बैक्टीरिया द्वारा उत्पन्न होती है? तो पेब्राइन होती है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों, केंद्रीय रेशम बोर्ड का मुख्यालय तो बेंगलुरु में है दोस्तों, ये भी मैंने क्वेश्चन डाला हुआ था नोट्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यूजी मक्खी का वैज्ञानिक नाम, तो इसका नाम एक्सोरिस्टा सर्विलेंस होता है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरे हुए कोए से धागा हटाने को कहते हैं तो दोस्तों क्या है? रीलिंग कहते हैं, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों, रेशम कीट में मस्करडीन रोग निम्नलिखित कारणों से होता है, किसके? फंगस के कारण होता है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, रेशम कीट में कौन सी बीमारी न्यूक्लियर पॉलीहाइड्रोसिस के कारण होती है? तो कौन सी होती है? ग्रेसरी होती है, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है सत्रह नंबर, एशियाई मधुमक्खी का वैज्ञानिक नाम, तो दोस्तों एपिस सिराना इंडिका होता है, ये क्वेश्चन मैंने डाला था, तो आज काफ़ी मेरे नोट्स से क्वेश्चन आए हुए हैं। नेक्स्ट आता है, शाही भोजन स्रावित किया जाता है तो किसके द्वारा? तो ऑप्शन बी राइट होगा, हाइपोफेरेजियल ग्रंथि से। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रानी मधुमक्खी किस प्रकार के अंडे देती है? तो निषेचित और अनिषेचित दोनों प्रकार की देती है, तो ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, श्रमिक मक्खी है तो कौन है?
बांझ मादा होती है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मधुमक्खी में किस प्रकार का पैर पाया जाता है? तो उसमें जो है दोस्तों आपका फ्यूसोरियल पैर पाए जाते हैं। नेक्स्ट आता है, मधुमक्खी में किस उदरीय खंड पर मोम ग्रंथियां पाई जाती हैं? तो दोस्तों इसमें जो ऑप्शन आपका ए है तीन से छः इसमें पाई जाती हैं मोम ग्रंथियां। नेक्स्ट आता है, मधुमक्खी में अमेरिकन फाउल ब्रूड बीमारी होती है तो किसके कारण होती है दोस्तों? तो वायरस के कारण होती है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, पुरानी रानी का प्रतिस्थापन नई पुत्री रानी के द्वारा करने को कहते हैं तो क्या कहते हैं? सुपरराइजर कहते हैं, तो ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, भारत में आधुनिक मधुमक्खी पालन के जनक कौन है? ए एस अटवाल हैं, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट आता है, मधुमक्खियों में संचार के अध्ययन पर किस वैज्ञानिक को नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो प्रोफेसर कार्ल वान फ्रिश को दिया गया, तो ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, चक्रीय नृत्य के द्वारा खाद्य स्रोत दूरी की सूचना तो दोस्तों कितनी होती है? पचास मीटर से कम होती है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट आता है, श्रमिक मक्खी में डंक रूपांतरित होते हैं तो किसमें? अंडारोपण में, तो ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, हनी फ्लो ना होने वाले दिनों को कहते हैं तो डर्थ कॉल कहते हैं, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट आता है, मधुमक्खी के प्रथम उदरीय खंड के पश्चवक्ष के साथ संयुक्त होने को कहते हैं तो उसे क्या कहते हैं? प्रोपोडियल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, बी मिल्क को कहते हैं शाही भोजन कहते हैं बी मिल्क को, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, स्ले ऑफ वाइट बीमारी का कारक है तो कौन सा माइट है, तो ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, रानी मधुमक्खी प्रतिदिन अंडे देती है तो कितने? 800 से 1200 देती है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट आता है, केंद्रीय मधुमक्खी शोध व प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है? तो पुणे में है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों, एपिस मेलिफेरा को कौन से वैज्ञानिक ने इटली में से भारत में प्रतिस्थापित किया? तो अटवाल जी ने किया था, professor A S Atwal. Next question आता है, विश्व में भारत का मधु उत्पादन में स्थान है तो कौन सा है? तो दोस्तों सातवां स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, गैलिसीरिया मिलोनिल्ला एक है तो बड़ा मोमी शलभ है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट दोस्तों आता है, भारत में सर्वाधिक लाख पैदा करने वाला राज्य है कौन है? तो ये दोस्तों झारखंड है, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, Indian Institute of Natural Resin and Gums का मुख्यालय, तो दोस्तों ये रांची में है, ऑप्शन सी इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लाख कीट में कौन सी ग्रंथि लाख का स्रावण करती है? तो दोस्तों रेजिन ग्रंथि करती है, तो ऑप्शन इसमें ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लाख कीट का वैज्ञानिक नाम, तो इसमें दोस्तों ऑप्शन डी होगा, सभी हैं इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, लाख कीट का गढ़ है तो कौन सा है? दोस्तों ये क्वेश्चन डाला था, हेमिप्टेरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लाख कीट किस प्रकार के अंडे देती है? तो दोस्तों इसमें भी ऑप्शन सी राइट होगा, उपयुक्त सभी निषेचित और अनिषेचित दोनों प्रकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लाख कीट में किस प्रकार का जनन पाया जाता है? तो दोस्तों अंड जीव प्रजता पाई जाती है, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, सर्वाधिक लाख उत्पन्न करने वाली फसल है, तो दोस्तों ये रंगनी है, ऑप्शन बी राइट होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, उच्च क्वालिटी का लाख उत्पन्न करने वाली फसल कौन सी है? तो कुसमी है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों, लाख प्राप्त किया जाता है तो किससे? मादा कीट से प्राप्त किया जाता है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों, एक साल में लाख कीट की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो इसकी दो पाई जाती हैं, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों, प्लोटिल्ला जाइलोस्टीला वैज्ञानिक नाम है तो किसका? डायमंड बैक मॉथ का है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट आता है, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा वैज्ञानिक नाम किसका है? तो ये दोस्तों जो है ये इसमें ऑप्शन आपका डी सही होगा, ये सभी का है, उपयुक्त सभी चने की फली बेधक कीट का भी है, टमाटर की फली बेधक का है और अमेरिकन बालवर्म का भी यही है। नेक्स्ट आता है, मेलन फ्रूट फ्लाई अंडे कहाँ देती है? तो यह फल के अंदर देती है, तो ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, तने के चारों ओर पॉलीथीन सीट या चिपकाने वाले बैंड लगाने वाले लगाना वाला कीट नियंत्रण है तो कौन सा है? आम का फूंगा। नेक्स्ट दोस्तों आता है, किस फल कीट का अंतर्राष्ट्रीय महत्व है? तो दोस्तों मैंगो फ्रूट फ्लाई का है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, सफ़ेद गिटार की एक वर्ष में कितनी पीढ़ियाँ पाई जाती हैं? तो दोस्तों चार स्टेजें पाई जाती हैं इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कपास के माहू का कुल है तो कौन सा है? एफिडिडी है, तो ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, कद्दू के लाल कीड़ा की क्षतिग्रस्त अवस्था कौन सी है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन नहीं मिला है, यदि मेरे पास होगा तो आपको अवश्य ही बताएंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पोलो बीटल एक भयानक कीट पीड़क है तो किसका है? काली पीपर का है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, बिहार बालवर्म सूड़ी का जो है कुल है तो कौन सा है? नोक्टिडी है, तो ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, फल मक्खी की क्षतिकारक अवस्था कौन सी है? तो मैगट है दोस्तों, तो इसमें ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट आता है, एरियोसोमा लेनिजेसेरम एक भयंकर कीट है तो किसका? सेब का है, तो इसमें ऑप्शन ए राइट होगा। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, हम चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए कल का नोट्स पाने के लिए। तो चलता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।